अगर वो कल चुनोती के लिए आते हैं, आज अगर आगए होंगे तो अभी सुईकार हमने कल ली है और चुनोती के लिए आते हैं तो हम उनको कहेंगे कि अगर हमने बता दिया तो उनको जीवन भर हमारा गुलाम होना पड़ेगा अगर हमने नहीं बताया तो हमंद विश्वासी बाबा हो गए और अगर हमने बता दिया मानिनी ये महोद है तो तुम्हें जिंदिगी भर पानी भरना पड़ेगा पागे सुर्धाम पर पानी और हम भरवाले भी तुम से आजाओ कल दरबार में पानी भरवा लेंगे हम आजाओ दरबार में हमें दम है क्योंकि बाला जी हमारे है एक-एक हिंदू के बाला जी है और कोई इतना ललकार के कैसे बोल सकता कुछ न कुछ तो होगा हमाने बाला जी है अपने विश्ट पर भरोसा और एक बात अभी रुकिए एक बात और बोल देनी चाहिए जिनों ने भी चुनावती दी उनको हम खर्चा देंगे आज नहीं आप आए हो तो कल आ जाएए पैंटगीली हो जाएगी फिर मत कहिएगा क्योंकि हमें 23 तारीक को चला जाना है पचीस तारीक तक कता है यहां लेकिन हमें 23 को जाना है क्योंकि धाम पर यग हो नहीं है फिर मत कह दीजिए कि भाग गए फिर मत कह दीजिए कि हम तुमाएं मूर पर नचेंगे चिंता मत करो आर एक-एक हिंदू को हम जगा करके रहेंगे चिंता मत करो तो जिन्होंने भी चनोती दी हमें चैलेंज सुईकार है लेकिन दरबार में बिलकुल घोषना पूरबक कह रहे हमको तुमारी चनोती सुईकार है जो हमें पिरना लगेगी हम बताएंगे आजाओ दरबार में तुमारी ठट भी आजाओ फिर कल मत कहना कल और दरबार लगेग आजाओ खर्चा हम देंगे, सिकॉर्टी भी हम देंगे, सिकॉर्टी भी हम देंगे, हम पुलिस से निवेदन कर भी के दो चार्ट है या पुलिस बारे लगा दो, साकुसल घरे जागे, हम सिकॉर्टी भी देंगे, आदर भी देंगे, पनीर की सबजी भी खबाएंगे, दो मि नहीं जोड़ेंगे क्योंकि हम सनातनी हैं डरपॉंक नहीं है प्यारे हम मंच से और हमारा दरबार कोई कमरों में नहीं लगता है लाखों लोगों में लगता है और जिसके अंदर हिंदुत का खून होगा वही हनमान जी का सच्चा चेला होगा और हम देखते हैं कि आप लोग में सनातन हिंदुत का खून है के नहीं हम तो अपने प्रानों की बाजी लगाए हैं ये बात हमने भोशना कर दीती छतारी में वर्तन कराए अच्छा देखो कि जबसे हमने हिंदुओं की घरबापसी करवाई तब से इनको टेंसन हो गई वो जो अमुक व्यक्ति हैं उनका का नाम है वो टकला नहीं है कि मानाओ है मानाओ तो है नहीं है आओ हुसाम मानाओ भगवान की उपन्नाम है ये कनागिया तुम भी ठाक्वल जी बंजी वारी से आप उनकी जो गुरू जी है वो क्रिष्चन है केरल की ये बात उन्होंने स्वयम सुईकार की है बरतमान में स्री लंका में सिप्ट हैं उनके जो गुरू जी है वो क्रिष्चन है जिनसे वो प्रभावित थे बरतमान में वो स्री लंका में सिप्ट है अब इससे समझ जाईए कि वो क्यों पीछी लगी है हम नहीं कह रहे हैं हम नहीं कह रहे हैं टीवी नायन भारत बरस के जो अभी एंकर कौन थे भीयों है हाँ अब हम नाम नहीं लेंगे उनकी बुड़ाई हो जाएगी उनकी किरिकरी हो जाएगी एक बहुत अच्छे पत्रकारनें डिवेट में उनके बारे में पोल खोली है